दोस्तों, क्या आपका मशीन भी बहुत जल्दी हीट हो जाता है, गर्म हो जाता है? आपका ब्रश कटर मशीन स्टार्ट हो रहा है, बट स्टार्ट करके एक्सेलेटर लेता हूं तो ब्लेड नहीं घूमता है, ब्लेड रुक जाता है, घास नहीं काट रहा है, ब्लेड घास पे सटाते ही ब्लेड रुक जाता है। देखिए एक मिनट में ही बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है दोस्तों, क्लच असेंबली पूरा हीट हो गया है, गर्म हो गया है, ऐसा लग रहा है हाथ जल जाएगा। चलिए आज की इस वीडियो में हम देखेंगे ऐसा क्यों होता है, ब्लेड क्यों नहीं घूम रहा है और मशीन बहुत जल्दी गर्म क्यों हो जाता है। तो देखिए गियर हेड नहीं घूम रहा है, देख रहे हैं गियर हेड जाम हो गया है दोस्तों, गियर हेड काम नहीं कर रहा है, गियर हेड नहीं घूम रहा है। दोस्तों इसके लिए हम सबसे पहले चेक करेंगे क्लच असेंबली। क्लच असेंबली का चार एलेंकी बोल्ट खोलकर हम बाहर निकालेंगे। फाइव एम एम का चार एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। फाइव एम एम एलेंकी लेकर हम सभी बोल्ट को खोलेंगे और चेक करेंगे clutch assembly and clutch drum. Clutch सभी को हम अच्छी तरह से चेक करेंगे। देखिए कुछ भी ख़राब हो सकता है, कुछ भी डैमेज हो सकता है, हमें चेक करना पड़ेगा ना। देखिए क्लच असेंबली में लगा हुआ क्लच ड्रम नहीं घूम रहा है, देख सकते हैं क्लच ड्रम ब्लॉक हो गया है, देख रहे हैं नहीं घूम रहा है। चलिए प्लास की मदद से हम घुमा कर देखेंगे क्लच ड्रम को। क्लच ड्रम नहीं घूम रहा है दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं घूम रहा है। देखिए अगर इस तरह से क्लच ड्रम नहीं घूमेगा और आप मशीन को स्टार्ट करके एक्सेलेटर को प्रेस करेंगे तो क्या होगा, ब्लेड नहीं घूमेगा, ब्लेड वर्क नहीं करेगा, मशीन बहुत जल्दी हीट हो जाएगा दोस्तों। अगर ब्लेड नहीं घूमेगा ना तो मशीन बहुत जल्दी हीट हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, क्योंकि क्लच घूम रहा है, क्लच ड्रम नहीं घूम रहा है लेकिन क्लच घूम रहा है। मशीन को आप स्टार्ट करके चलाएंगे तो क्लच घूमता ही रहेगा। फ्लाई व्हील में क्लच लगा हुआ रहता है, कनेक्ट रहता है। मशीन स्टार्ट करेंगे क्लच घूमना स्टार्ट हो जाएगा। क्लच असेंबली को खोलकर बाहर निकाल लीजिए कुछ इस तरह से। उसके बाद आपको चेक करना है रॉड, रॉड घूमना चाहिए दोस्तों, और हाथ से बिल्कुल स्मूथ घूमना चाहिए। रॉड आपको अच्छी तरह से चेक करना है। ये देखिए पहले तो आपको क्लच ड्रम इस तरह से घुमा कर देख लीजिए। देखिए ड्रम घूम रहा है दोस्तों, देखिए ड्रम घूम रहा है, ड्रम बिल्कुल फ्री है, मतलब क्लच असेंबली सही है। देखिए ड्रम में गुना बना हुआ है जिसमें रॉड लगता है, तो आप ड्रम को अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा जिसमें रॉड कनेक्ट होता है, आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। ड्रम घिसा हुआ रहेगा तो रॉड नहीं घूमेगा, रॉड वर्क नहीं करेगा। ये जो मशीन है ये लियो कंपनी का है और ये क्लच असेंबली भी लियो कंपनी का है। क्लच ड्रम के अंदर में एक बैरिंग होता है दोस्तों, इसके अंदर में एक बैरिंग होता है, वो बैरिंग अगर टूट जाएगा या जाम हो जाएगा तो ये जो ड्रम है ये नहीं घूमेगा। आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा। ये क्लच असेंबली का मॉडल में आपको तीन एलेंकी बोल्ट खोलना पड़ेगा। तीन एलेंकी बोल्ट खोलकर बाहर निकालेंगे, उसके बाद आपको अंदर में लॉक मिलेगा, उसे निकालेंगे तो आपको बैरिंग मिलेगा। बैरिंग को आप चेक कर सकते हैं, इसका बैरिंग बिल्कुल सही है। और ये देखिए रॉड जाम हो गया है दोस्तों, रॉड नहीं घूम रहा है, देख सकते हैं रॉड जाम हो गया है, रॉड नहीं घूम रहा है। ये रॉड का दाता भी चेक कर लीजिएगा, इसका जो गुना है उसे भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा।
अगर ये घिसा हुआ रहेगा तो वर्क नहीं करेगा। इसका गुना आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा। अगर गुना ख़राब है तो आपको रॉड चेंज करना होगा, न्यू रॉड लगाना होगा। रॉड जाम हो गया है दोस्तों, रॉड को आपको बाहर निकालना है। रॉड को बाहर निकालने के बाद आपको अच्छी तरह से ग्रीसिंग करना है। पहले तो आप रॉड को अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा, दोनों तरफ इसका जो गुना है उसे अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा। देखिए इसका जो दाता है ना, मतलब जो गुना है वो अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। देखिए इस तरह से होना चाहिए। अगर ये दाता घिसा हुआ रहेगा, दोनों साइड से चेक कर लीजिए, अगर ये दाता ख़राब रहेगा, घिसा हुआ रहेगा तो वर्क नहीं करेगा, ब्लेड नहीं घूमेगा और गियर हेड जो है वो वर्क नहीं करेगा ठीक से। देखिए बिल्कुल भी ग्रीस लगा हुआ नहीं है, देख पा रहे हैं आप, रॉड में बिल्कुल भी ग्रीस लगा हुआ नहीं है। इसमें आपको ग्रीस लगाना है। ग्रीस लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ग्रीस नहीं लगाएंगे तो रॉड भी ख़राब हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा और क्या होगा, मशीन बहुत जल्दी हीट हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। दोस्तों रॉड में ग्रीसिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, रॉड को ग्रीसिंग करना है दोस्तों। ये देखिए अब गियर हेड भी बिल्कुल सही वर्क कर रहा है, देख सकते हैं। गियर हेड को आप किस तरह से खोल सकते हैं, इसे रिपेयरिंग कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो मैं इस पर एक वीडियो बना दूंगा आपके लिए। दोस्तों देखिए इसी ग्रीस का मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ। ये जो ग्रीस है इस ग्रीस को मैं रॉड में लगाऊंगा और आप रॉड हमेशा ग्रीसिंग कीजिए दोस्तों। जब भी आपका मशीन 50 घंटा चल जाए, मतलब 50 घंटा चलाने के बाद आपको इस रॉड को ग्रीसिंग करना है। अगर आप इस रॉड को ग्रीसिंग नहीं करेंगे, ये ड्राई हो जाएगा तो क्या होगा, मशीन बहुत जल्दी हीट होगा, गर्म होगा, इसकी वजह से आपका गियर बॉक्स भी ख़राब हो सकता है। और मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत लोग ये गलती करते हैं, क्या करते हैं, रॉड में मोबिल लगाते हैं। मोबिल आपको नहीं लगाना है, आप गलती से भी, भूल से भी कभी ऐसा ना करें। मोबिल आपको रॉड में नहीं लगाना है, ना ही आपको जो गियर हेड है उसमें लगाना है। मतलब आपको मोबिल नहीं लगाना है, मोबिल नहीं डालना है। गियर हेड में भी मोबिल नहीं लगाना है और रॉड में भी मोबिल मतलब इंजन ऑयल नहीं लगाना है, ध्यान रखिएगा। ग्रीस लगाना है आपको रॉड में और गियर हेड में, दोनों में आपको ग्रीस लगाना है। मोबिल का इस्तेमाल ना करें, ऑयल ना लगाएं। यह वीडियो में आपको एक बहुत ही ज़रूरी बात बताना है दोस्तों। यह वीडियो को आप कहीं भी स्किप ना करें, वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो देखने से आपका बहुत प्रॉब्लम सॉल्व होता है और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अगर आप इस वीडियो से कुछ सीख पा रहे हैं, आपको कुछ भी वैल्यू ऐड हो रहा है, तो आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि आप लाइक करेंगे तो मेरे को मोटिवेशन मिलेगा। वीडियो को आप लाइक करें अभी, और इसी तरह का आगे और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे Kisan Machine YouTube Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेना है, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। दोस्तों आप अपने मशीन का स्पेयर पार्ट्स घर बैठे ही मंगवाना चाहते हैं तो अभी कॉल कीजिए।
मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा आपके मशीन का स्पेयर पार्ट्स। अभी कॉल कीजिए और ऑर्डर कीजिए। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। दोस्तों, रॉड में ग्रीस लगाने के बाद और क्लच असेंबली फिट करने के बाद हम एक बार घुमाकर चेक कर लेंगे। क्लच ड्रम को हम इस तरह से घुमाकर देख लेंगे। देखिए बिल्कुल फ्री घूम रहा है। इस तरह से आप भी घुमाकर चेक कर लीजिए, क्लच ड्रम बिल्कुल फ्री घूमना चाहिए। और ये ज़रूरी बात है, देखिए अगर स्प्रिंग क्लच का टूटा हुआ रहेगा या डैमेज रहेगा, लूज़ रहेगा तो क्या होगा, यहाँ पर गैप हो जाएगा, यहाँ पर गैप हो जाएगा। और गैप हो जाएगा तो क्या होगा, आपका मशीन स्टार्ट करते ही ब्लेड अचानक से घूमने लगेगा। बिना एक्सेलेटर लिए ही मशीन का जो ब्लेड है वो अचानक से घूमने लगेगा, स्प्रिंग टूटा हुआ रहेगा या डैमेज रहेगा तो। और देख लीजिएगा क्लच भी अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा दोनों साइड से। ये क्लच देख रहे हैं आप, ये अगर घिसा हुआ रहेगा, डैमेज रहेगा तो क्या होगा, मशीन बहुत जल्दी हीट हो जाएगा दोस्तों, बहुत जल्दी हीट हो जाएगा। क्लच भी चेक कर लीजिएगा, क्लच अगर घिसा हुआ रहेगा, डैमेज रहेगा तो आप मशीन को स्टार्ट करके चलाएंगे, मशीन घास नहीं काटेगा और आपका जो मशीन वो बहुत जल्दी हीट हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।